गोला गोकर्णनाथ में bajaj hindustan sugar mill पर किसानों का अरबों रुपए बाकी है। किसानों ने अपने बकाया भुगतान को लेकर गन्ना सोसाइटी में धरना प्रदर्शन भी शुरू कर दिया। कई दिनों से धरने पर बैठे किसानों का भुगतान न होने से नाराज किसानों ने अपने गले में फांसी का फंदा डालकर प्रदर्शन किया और बकाया भुगतान की मांग की है। इससे पहले किसानों ने कटोरा लेकर भीख भी मांगी थी, मगर मिल प्रबंधन बिल्कुल भी सुनने को तैयार नहीं है। जब मिल के अधिकारियों से सवाल पूछा जाता है तो वो चुप्पी साध कर चले जाते हैं। ऐसे में किसानों का ये कहना कि भुगतान न होने पर किसान भुखमरी की कगार पर पहुंच चुका है। मिल के भुगतान न होने के कारण बीमारी होने पर इलाज भी नहीं करवा पा रहा है। अब किसानों के पास कोई रास्ता नहीं रह गया है। जिन लोगों से कर्ज लिया था वो भी अब परेशान कर रहे हैं।
छोटा सा कार्यक्रम किया गया जिसमें किसानों ने वही खाली कटोरा, मोदी जी कहते थे भरा हुआ चीनी कटोरा लेकर टहल रहे थे कि हमारी मेहनत का पैसा पैसा जो पिछले वर्ष का पड़ा हुआ है, हमारी खून पसीने की कमाई जो चीनी मिल में पिछले वर्ष की पड़ी हुई है, मोदी जी वो हमको भीख स्वरूप ही दिला दीजिए, वो हमारी मेहनत का पैसा है। आपने भरी एक कटोरी <clears throat> भरी कटोरी कहा था, कटोरा भरा था, लेकिन आज तो हम खाली कटोरा लेके भीख मांग रहे हैं। पाँच डिग्री के भीषण ठंड में अपना पैसा मांगने के लिए यहाँ बैठे हुए हैं। तो आपको ये वादा याद आ जाए, आपने जनपद के किसानों से जो वादा किया था उसको उत्तर प्रदेश सरकार से पूरा कराने की कृपा करें, हमको पैसा दिला दें। किसान अब आत्महत्याओं की तरफ बढ़ रहा है, किसानों घर में घरेलू हिंसाएं हो रही हैं पैसे के अभाव से, कोई कार्य नहीं चल रहा है। ये चीनी मिल हम पूरा गन्ना हमारा लूट रहा है। एक ट्राली सात हज़ार रुपये खर्च होता है चीनी मिल को सप्लाई करने के लिए। हमारे बिजली के कनेक्शन काटे जा रहे हैं, सहकारी समितियां कर्ज वसूलने के लिए किसानों पर कार्रवाई कर रही हैं, बैंक के आरसी जारी कर रही हैं। सही प्रकार से कर्ज वसूलने का काम किया जाए जा रहा है। जो किसानों ने साहूकारों से लोन लिया है वो भी परेशान कर रहे हैं।
करोड़ों अरबों रुपया आज हमारा गन्ने भुगतान का ब्याज हो चुका है। ना हमें असल मिल रहा है, ना हमें पिछला भुगतान मिल रहा। हमें तो सुसाइड करने के अलावा अब कुछ रास्ता नहीं दिखता। हम लोग क्या करें, बड़े मजबूर हैं। और आप ऐसे पत्रकार बंधुओं का मैं आभार व्यक्त करता हूं जो हम लोगों गरीबों की कवरिंग करने आते हो, क्योंकि सरकारी मीडिया को तो जब भी हम ऑन करते हैं वो तो कहती सौ परसेंट भुगतान करने का हो गया। लेकिन मुझे ये शर्म आती है कि जो हमारे उत्तर प्रदेश में बजाज का अरबों खरबों रुपया बकाया है, ये हम लोग हिंदुस्तान के वासी हैं कि जहाँ हम लोग किसी दूसरे देश के वासी हैं। मैं तो बीजेपी वालों से कहता हूँ कि थोड़ा बहुत झूठ बोलने से भगवान से डरा करो। अगर सौ परसेंट हम लोगों का भुगतान हो गया तो हम लोगों से आके बात करो भाई। अगर भुगतान हो गया तो हम लोग पागल थोड़ी हैं। हमारा पिछले साल का भी भुगतान बाकी है और आधे से ज़्यादा इस साल भी हमारी खरीद हो गई।